Hello everyone, आज असी स्टार्ट करांगे पंजाब जी के, पंजाब दा इतिहास अते पंजाबी विर्षा इस topics देविच, इस lectures देविच असी सारा पंजाब दी, history, present, economy, geography, सारा स्टार्ट करांगे, ठीक है जी? तो आज फस्ट लेक्चर देविच असी बेसिक नॉलेज पंजाब देवारे इदेविच study करांगे, ठीक है? तो ये लेक्चर वान है पंजाब दे, पंजाब दे कदो मनाया जान्दा है? 1st November 1966 नू 1st November 1966 नू, इसे दिन पंजाब दे, विचो हर्याना, हिमाचल, एंड चंडिगर की है, सेपरेट किता गया सी चंडिगर इसी हो capital, joint capital, हर्याने देनाल, ठीक है? तो अदी की है? चंडिगर international border, पंजाब दा के दना लगदा है? पाकिस्तान दिनाल, ते वो international border नू उसी की कैने है, red cliff line, ठीक है? international border, जो पहला draw होया सी, ठीक है जी, वो की है? red cliff line है, जो साथा पंजाब, पाकिस्तान दिनाल लगदा है फिर्स्ट गवर्नर कौन सी गा? 1947 दे विच, ठीक है? 1947 दे विच, 1966 वाले जो भी नामाव वक्रे होंगे क्योंकि पहला पंजाब, सारा पंजाब सी ना, हर्याना ही माचल, उदो, चंदुलाल, माधवलाल, त्रिवेदी, 1947 विच, फर्स्ट सीम कौन सी थोड़े, डॉक्टर, गोपी, चंद, भार्गवाद तो जो दो डिवीजन होई है 1966 विच, फर्स्ट गवरन कौन सी धर्मवीरा, धर्मवीरा सी, ठीक है? फर्स्ट सीम कौन सी थोड़े घ्यानी गुर्मुक सिंग मुसफिर, ठीक है? 1966 जान रखना है 1st and only female CM 1st and only female CM कौन सी Punjab दी रिजंदर कौर पथल High Court कि थे है Punjab and Haryana High Court Joint है जी 1st Chief Justice कौन सी गे Justice Ramlal सी गे 1st Chief Justice in 1966 एस सारी चीज़न याद रखने हैं Justice Meher Singh सी गे Vidhan सबा कि थे है थोड़ी Chandigarh एक ही हाउस है ठीक है जिदना की सेंटर विच लोगसभा राज्यसभा होंदा है उसी तरह कही स्टेट से विच की है Legislative Assembly and Legislative Council पर साधे पंजाब विचिक कोई हाउस है केड़ा है Legislative Assembly ठीक है विदान सबा 1st Speaker कौन सी कही है Kapoor Singh 1st Speaker in 1966 कौन सी Harbans Lal Gupta 1st Deputy Speaker कौन सी 1st Deputy Speaker in 1966 कौन सी Jagjit Singh 1st Woman Deputy Speaker 1st Woman Deputy Speaker कौन सी Shirmathy Shanno Devi 1st Woman Deputy Speaker कौन सी 1951 ठीक है तो पंजाब दा State Animal कौन है Black Buck ठीक है देखो मैं फोटो भी लाईया तो ओधा Scientific Name भी आद करना है तुसी ठीक है Scientific Name भी याद करना है State दा Tree कौन है Shisham ठीक है State Tree के नूँ कहने आपा Shisham नू English विच उनू Indian Rosewood कहन देया ठीक है तो Scientific Name भी जुरूर याद करना है State दा Bird कौन है Baj वैसे नू गोशौक भी कहन देया ठीक है नदरन गोशौक ठीक है तो साइंटिफिक नेम भी याद रखना है State Aquatic Animal Indus Dolphin ठीक है तो यह भी 2019 देविच ठीक है Captain Amrindus Singh के उस कमेटी दे चेर मैंसी जोदो इना ने जेडी केडी किते पाई जन दिया Indus Water इसी रिवर देविच ठीक है अनू State Aquatic Animal दर्जा दिता Scientific Name दुसी आद करना है तो यह यह Indus Dolphin जडी है यह इंडेंजर्ट लिस्ट चाहे Indus लिस्ट होन दिया भी खतम होन जदो Categor है ना Vornable, Indigent Extend जडी बिल्कुल ही खतम होन दिया मतलब के यह इंडेंजर्ट है ठीक है Indus River जडेंडेंजर्ट है ठीक है केडे रिवर विच पाई जन दिया Indus दियां काफी सारियां की ने साधी आटर्बूटरी ने केडे विच पाई जन दिया है ब्यास विच पाई जन दिया ब्यास रिवर जडेंजर्ट है Punjab government has stated that Indus River Dolphin would be the key species for conservation of the ब्यास ecosystem next क्या है total area कितना है 50,362 square kilometer ठीक है तुसी आणल नाल जडे में square miles लिखया है या percentage है ये वी जरूर पढने है मतलब total 1.56% of the total area ठीक है ruler area किना है इदे विच रूलर area किना है और इदे विच रूलर area किना है A.V. distributed है ठीक है ruler area है 48,265 square kilometer urban area है 2,097 square kilometer so population किना है अपने Punjab दी 2.77 crore ठीक है जो किया 2.26% of total है जनी total population है देश दी ओ दी किया 2.26% है ruler population कितनी है 132.2 lakh and density किनी है 551 per square kilometer ठीक है density है किने area है किने के लोग की रहन दे या ठीक है so capital सौरी दोहरा होगी में तो चंडी कड़ है literacy rate किना है so literacy rate किना है अपना 75.54% है district किने है 22 तहसील किनी है 82 ठीक है female पर female पर male female पर thousand male किनी है 8.93 मतलब हजार मुंडे पिछे किन्या कुडिया ने ठीक है या हजार मेल पिछे किन्या कुडिया ने 8.93 so elevation बालके सौमूंदर लेवल तो आपा किनी हाइट थे है देखो आँ देखो मैं था नू समझा आँ दी कोशिश कीती है अपना किनी elevation थे हा this is the elevation ठीक है so its average elevation is 300 meter बालके 980 foot above the sea level अशी सी तो sea level तो किन्या उच्चे बैठे है 300 meter with a range from 180 कितो range मतलब 180 meter तो लेके 500 meter तक ठीक है अपना area जड़ाया uplift हो जानद उपर नू उच्चा ही ते बैठे है अशी ठीक है बालके 180 तो लेके more than 500 तो भी उच्चा एरिया अपने पंजाब दे विच आनदा है sea level दे अपने पंजाब दे विच आनदा है sea level दे अपने पंजाब दे पंजाब किया देखो मैं नीचे एक्स्प्लेइन किता is the height of a point above और below sea level मतलब अपन दा अबब दी गाली कर रहे है ठीक है 180 मीटर अबब भी बैठे है आसी तो अबब किन्या उपर जानदा है 500 मीटर तक अबब चलेया जानदा है ठीक है next is Punjab Extend देखो latitude and longitude पढ़ना भी बहुत जुरूर इया latitude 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 क्या है this is your earth zero degree equator ते कट्या हुआ है ठीक है equal यह थे half इदर नदरन स्फेर हो गया इदर की हो गया सदरन स्फेर तो यह latitude हुंद है अब गड़ा पंजाब हो किन्ने तो मतलब latitude चौन दा है these are these parallel lines यह ज़री है parallel lines है इन्हों से की कोने latitude कहने है और इस तरह longitude की हुँद है उस तरह आज 0 degree तो इदर नू किया ज़रो यह lines अंजे सारी है किया longitude हुद हुद है ठीक है उसी तरह earth 0 degree ते ना लेदर distributed है इदरों भी ठीक है so Punjab extend from latitude 29.30 degree north to 32.32 degree north है तो मैं होनी था नू की समझा तो मैं होनी था नू की explain कीता है so latitude आज 0 degree ते अर्थ होगी तो आपा ता नदरन स्फेर ची इंडिया हुद है तो Punjab दा latitude दसे हुद है और किया है 32.32 तो लेके कित तक है 29.30 ते विच विच की हुद है तो आज़ा पंजाब आनदा है उसी तरह उने longitude भी explain करने दी कोशिश कीती है तो दिस इस 0 degree तो आज़ा नू Eastern Hemisphere तो आज़ा हुद ही इंडिया सारा Eastern विच है तो पंजाब दा ने था नू कीदसन दी कोशिश कीती है तो पंजाब दा ने था नू कीदसन दी कोशिश कीती है एस साइड वैस्ट यशाइड थТак किया पाकिस्तान है नॉर्थ विच उपर था था की पहिदा है जमु कश्मीर है इदार अबब था था की है जमु कश्मीर है थे नॉर्थ ईस्ट विच गय है आठ इसMusic नॉर्थ आर्थीस हिमाचलपर देष और अगर देखिए ता यह राजिस्थान है ठीक है जी जो बॉर्डर डिस्टिक्स अफ मंजाब ठीक है हर्याना सौरी साउथ वाली साइट ते क्या है हर्याना एंड राजिस्थान पेंदा है सो बॉर्डर डिस्टिक्स ऑफ पंजाब बॉर्डर डिस्टिक्स के देनाल पाकिस्तान देनाल जना था बॉर्डर लगदा है फिरोजपूर तरन तरन अमरिसर गुर्दासपूर पठानकोट एंड फजिल का ठीक है यह तुसी पढ़ लेने हैं ट्राइब करें कि कोई डिरेक् पंजाबी है इस थे 10th most widely spoken language in the world दसमें नमबर ते हों दिया वर्ल्ड विच सब्तो जादा बोले जान वाली पाशा इट इस और फोर्थ मोस्पोकल लेंगवेज अश्या एश्या विच किते हों दिया फोर्थ नमबर ते केडी स्क्रेप्ट लिखी जान दिया गुर्मुखी पंजाब state has been divided into 5 divisions इस divisions दे जो head हो commissioner हों दे ने थीक है इना commissioners दे अंडर sorry इना divisions दे अंडर district district level दे थोड़े की हों दे दिप्टी commissioner हों दे दन ADC है ठीक है न देन SDM हों देया देन फिर तसील्दार हों देया ठीक है फ्रीद कोड फिरोजपूर जलंदर पत्याला रूपनगर और इच दिवीजन है ठीक है पंजाब नू पंच दिवीजन च बंडिया गया है दिवीजन कंप्राइस दिवीजन दे विच के दिस्टिक्स ने विच अधिड़ेट बाइदा दिप्टी चेक है अग यागे डिवीजन है अगे डिवीजन से रहाइड़ेट बाइस जनू SDM के आनने आपाँ ठीक है तैसी रहाइड़ेट भाइट सील्दार्स अब्सील्ड़ेट ने अपने 22 डिवीजन से भीच हुने जूर याद करना है केडी डिवीजन केरा डिस्टिक हां शरिमुकत्सर साहिब मुग्गा लिधर को चौनदा है वीत गोड ब्थिंदा एंट मांसा पत्या पत्याला पत्याला थेला फित्यावा लुद्याना बरनाला एंट संगर रोपड सब्सक्राइब एंट संगरोपड मतलब रूप नगर इंट्नि साथनने मनें आखिक है कि एंट सौरी सेस्ट नगर मुहाली एंड स्बीस नगर क्या है शीद पर गसिंग नगर केड़ाया नमाशेट ठीक है जी हुन कुछ इंपॉर्टेंट स्टैक्स पॉट्स्ट्टिक पॉष्ट्टन जो पढ़ना जुरूरी है लाग जस्टिकेड़ा है पंजाब दा लुधियाना जिनो सी की किन न है मैंचेस्टर ऑफ पंजाब वाय क्योंकि यह थे बहुत इंडस्ट्री या ते एंद जो सी की कनना है मैंचेस्टर ऑफ इंडिया स्मॉलेस्ट डिस्टिक केड़ा है सब तो ज्यादा पॉपुलेशन किते है ठीक है लुद्याना विछ लीज सब तो काट पॉपुलेशन किते दिया बर्नाड़ा दी पर्संटेज इंक्रीशन फेलिशन थे के डिशन थी दो जर एक दी अकडिंगली यह ए डेटा सारा दो जर ग्यारा तक ठीक है हले अवैलेबल घ्र सब्तो जादा किन्नी किन्नी पॉपुलेशन इंक्रीश हो यह थो अडे थे 13.9 परसंट थी कैंजी 13.9 परसंट पहलना किन्नी क्रीज किते हो या मुहाली विच S.A.S. नगर विच ते मिनिमम सब तो ज्यादा ग्रोथ किते हा मतलब population सब तो कट इंक्रीज किते हो या नमा शेर S.B.S. नगर ठीक है जी as per projection population of Punjab in 221 वाला के जे ऐस वले counting किरिये तक हैं ता जे पंजाब जी जडी होन 2021 तक दी population जडी है इस नियर अबाउट तिन करोड ठीक है 0.07 next is population in percentage ठीक है रूलर अरिया ज किनी रहन दी है 62.51 ठीक है एक दे कोडिंगली किना सी 484 पर स्क्योर किलोमेटर मोस्ट ली सब तो जादा दैंसली पॉपुलेटेड केड़ा है लुद्याना चिए सब तो कट दैंसली पॉपुलेटेड केड़ा है मुक्सर लिटरेशीरसी रेट सब तो जादा पढ़े लिखेलोग आज दी डेट फटनी इस्टेटेडेड क्या है 75.8 पर सेंट थीक है 2001 किना सी 69.65 पर संट ठीक है सब तो जादा पढ़े लिखेल दिस्टिक देड़ा है जी कि नहीं आए थी रेट लिटरेसी रेट 84.6 परसंट आएम अंध फीमेल लिटरेसी रेट भी इसी डिष्टिक दा है ठीक है तो सब 도ंपार्ट लेट लेटरेसट डिस्टिक डिष्टे केड़ाया artists 62% तो सब तो कट male and female literacy rate भी इसी district दा है ठीक है जय थे मैं लिख्या भी होया है कि male or female जड़ा literacy rate है वो अपने किनना है ठीक है 80.5% and male दा किनना है 80.5% and female दा किनना है 70.7% 2011 दे कोडिंग ली 2001 वी चनना सी 2011 वी चनना सी next is sex ratio next is sex ratio sex ratio the number of female per thousand male किनना फीमेल्स ने 1000 मेल्स दे पिछे ठीक है so 2011 दे विच जड़ी present अपना केल देख रहे हैं होया गया 895 2001 किननी सी 876 comparison नाल ठीक है हुन male किनिया male किनने थोड़े state दे विच 53% 1.46 क्रोड ठीक है तो female किनिया है 1.31 क्रोड 47% है highest sex ratio मतलब सब तो ज्यादा इंप्रूवड सेक्स रेशो कह सकते हैं भी जित्थे कुडियां मुंडियां दे comparatively इंप्रूवड हाइस sex ratio मतलब 1000 मुंडे पिछे किनिया कुडियां ने सब तो जाला कितने हुशारपूर 962 हुशारपूर है सब तो पड़े लिखे district भी यह है highest sex ratio भी यत्थों दिया है lowest sex ratio कितों दिया बठिंडे दी 865 किनिया कुडियां ने 1000 मुंडे पिछे 865 child sex ratio 2011 दिकिया है 846 2001 दिकिया है 798 तो highest child sex ratio highest किते है नवाशेर और lowest child sex ratio किते है तर अंतर ठीक है तो sex ratio दा मतलब भी सेम इसी भी किनी number of female per 1000 male in the age of age group child sex ratio किने age group दे बच्चया नू लेने है 0 to 6 years ठीक है तो किनिया females ने 1000 male दे पिछे ठीक है तो इंडिया दी अगर मैं state दी गल करां सब तो जादा improved child sex ratio कितों दिया अरुनाचल प्रदेश ठीक है highest है और lowest हर्याना में है UT दी गल करांता अंडिमें निकोबार आइसलेंट ठीक है improved है एथे बहुत देखो ठीक है इथे उल्टा है 2001 and 2011 ठीक है पहला दो ठीक है इंडिया दी क्या है इंडिया लेवल ते क्या है 927 ठीक है जी प्रद्ट अग्र हें सब्सक्राइब कर उत्तर दिया और ईंडिया एसलेंट तक्रदा में क्या है इसलेंट आप दंगर है तोंनो ब्रदेखना चाहिन्ए तपला प्लीस आनूकमेंट करो और इसलेंट नु